नमस्कार दोस्तों मैं हूं राज अलवाई मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत तो दोस्तों भाईयों आप जानते हो कि गनेश जी को मोदक बहुत पसंद है गनेश चोधुर॥ी आने वाला है आज हम बनाएंगे टेस्टी मोदक मावा मोदक तब माबा मोदक हम सिर्फ पेवर दूद से बनाएंगे इसके लिए हमने हाई फ्लेम पे गैस आन किया है कडाही हमने नास्टिक वाले रखा है और डेर्ड लीटर हमने बुफैलो मिल्क एड़ किया है कडाही में अब इसको हम गरम करेंगे पहले अच्छी तरह गरम करेंगे उबाला देदेंगे दो मिल्क में हमारा दूद उबल जाता है हाई पिलेम पे हमने गैस चूला आन किया है और इसको हम काडते रहेंगे इसका हम खोया बनाँगे ये हमारा फुल फैट दूद है ये जो मलाई से उपर आ जाती है इसको साइड से हम बीच में करते रहते हैं और इसका हम खोया बना लेंगे ये देखिए ये गाड़ा हो चुका है ये पंदरा मिन्ट लग गया हमको गाड़ा करते समय तो ये हमने गाड़ा करके और ये बिल्कुल पेवर खोया बनके तयार हो गए ये डेड़ लीटर दूद का हमारा खोया बनके तयार है इसको सुखा लिया है ये देखिए अब ये बिल्कुल खोया बनके तयार है ये साइड जो होता है क्राही का छोड़ने लगता है बिल्कुल ये सुख चुका है इसमें हम सुगर आइड करेंगे 80 ग्राम हमने 80 ग्राम हमने सुगर आइड किया है इसको मेक्स कर देंगे गैस का फ्लेम हमने लो मेडियम कर दिया है अब इसको हम सेखते रहेंगे यह देखिए, यहां हम सेकते रहेंगे, इसमें हम स्वाद के लिए इलाइची पौडर आड़ करेंगे, यह देखिए, हमने इलाइची पौडर आड़ कर दिया, अब इसको तो हम पांच मिनद तक सेका लगाएंगे, जिससे सुगर हम आड़ करते हैं, तो यह थोड़ा सा गिल होने के साथ इसको हम सेक लेंगे, थोड़ा सुखा लेंगे, जब यह गोली बनने की ओस्था में आ जाता है, तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, यह देखिए, अभी हम सुखाते रहेंगे, यह देखिए, जब यह कडाही हमारे नास्टिक में छिपकना बंद हो जाता ह है, यह देखिए, जब चारतरफ से जब छोड़ने लगता है, यह देखिए, इसमें अब सिपकता नहीं एक डाही में, तो यह हमारा जो है, तैयार हो जाता है, यह गोली बनने की ओस्था आ जाती है, यहां हम गैस का फ्लेम यहां हम बंद कर देंगे, यह हमने गैस का फ्ले भी bleibt कर दिया है तो इसको मेंक्स करदेंगे यह को याल में और ठंडा करेंगे देखने गहीए दें कि अच्छी तरह हमस्य आइड करने से यह बहुत करने से यह एसको मिझारा है झाल मेरे करेंगे ये देखिए ये अच्छी तरह सुखा लेना चाहिए नहीं तो हमारा मोदक जो है मुलायम रहेगा अगर ये खोया मुलायम रहेगा तो मोदक सही नहीं बनेगा अच्छी तरह सुखा लेने के बाद ये ठंडा होने के बाद तब हम मोदग बनाएगे उससे पहले हम आपको दिखाते हैं ये गोली बन जाती है इस तरह ये गोली बन के त्यार हो जाती है इस तरह ये गोली जब बन जाती है तो ये कोई भी आप लड़ो बना सकते हो बर्फी बना सकते हैं जैसे मर्जी आप सेप इसको दे सकते हैं उसके बाद में यह हमने पूरा ठंडा कर लिया है हाथों से मिक्स करके और यह देखिए हम एकठा कर देंगे पहले यह सारा हमने एकठा कर लिया है अब हम इसमें यह हमारा साचा है इस साचे में हम एड करके अपना मोदक बनाएंगे हाथों से भी बना सकते हो लेकिन हाथों से इतना बेस्ट नहीं बनता है यह हम साचों से बना देंगे यह देखिए बड़ा सा साचा है तो इससे हम मोदक बनाएंगे इसमें एक पीस हम काज भी stepping कर देते हैं तो यह हम साचे में बिल्कुल stepping कर दिया है और उसके बाद में यह देखिए साचे से निकाल देते हैं साचे में थोड़ा सा तेल लगा लेना चाहिए यह आसानी से निकल जाए यह देखिए यह हमारा मोदक मावा मोदक बनके और टेस्टी मावा मोदक बनके त्यार है अब हम दूसरा पीस त्यार करेंगे ये देखिए इस तरह हम फिंगर से दबा दबा के अच्छी तरह ये साचे में स्टिप करेंगे ये देखिए इसमें काजुगा पीस या दो पीस किसी किसे में हमने दो पीस डाल देंगे तीन पीस डाल देंगे तो ये अच्छी तरह ये मावा मोदक हमारा बनके त्यार है और ये बिल्कुल टेस्टी मोदक बनके त्यार है आपको सोग से घर में खाना तो सिर्फ मावा मोदक बनाई है तो यह देखे ये दूसरा पीस बन के तैयार है एक साचा हमारे पास और है यह छोटा सा है इस तरह यह हम बिल्कोल यह खुल जाता है फोर्ड के खुल जाता है तो इस तरह छोटे-चोटे साइज में यह तीन जगे पर ऐसे इस तरह श्टिप कर देंगे यह देखे इस तरह हम छोटा मोल्ड है हमारा तो इस तरह हम यह मावा तीन जगा इस्टिप करेंगे और तीनों को एक अठा कर देंगे और दबाव देंगे यह देखे अब यह मोदक बनके त्यार है पीछे से थोड़ा सा हम और इस्टिप कर देंगे अपना मावा तो यह देखिए यह भी छोटा साइज का है यह छोटा साइज का मोदक हमारा बनके त्यार यह देखिए हाथों से भी आप बना सकते हो और साचे से भी बना सकते हो तो इस तरह ये हमारा मोदक बनके त्यार है इस पे हम थोड़ा सा कलर उपर से लगा देंगे रेड कलर और हम पिस्ता भी लगा देंगे हरा पिस्ता लगा दिया है प्लेट में हम रख लेंगे सारा ये सारा पीसम प्लेट में रख लेगे अब आपको दिखाते हैं कि हमारा मोदक कितना बेस्ट बन चुकर है तो इस तरह के मोदक आप भी अपने घर में बना सकते हो और ये बहुत टेस्टी मोदक बनता है इसमें हमने देसी गी, इलाइची पोडर और दूद भी हमने फुल फैट लिया है इस तरह के आप सौक से खाने के लिए घर में मोदक बना सकते हो उसके बाद में आप हमारे चैनल पे जाएए तो हमारे चैनल पे हर एक तरह की मिठाई मुझूद है रस गुले, गुलाब, जामुन, बर्फी इस तरह की सारी हमारे ब्रेटिया मुझूद है आप देख सकते हो उसके बाद में एक मोदक हम ये कट के दिखाते हैं ये देखिए बीच में स्टपिंग वारी काजू दिख रही है ये देखिए तो इस तरह के मोदक आप भी अपने घर में तयार कर सकते हो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सस्क्राइब करके बलेकान की घंटी दवाना बिलकुन लभूले